सुरेंद्र जी, आपने सुना सुरेश जी कह रहे हैं कि जांच होने दीजिए, थोड़ा सा इंतजार तो कीजिए, क्योंकि राजनीति तो खूब इस मसले पर हो रही है। राहुल गांधी खुद हाथरस में गए, उन्होंने पीड़ितों से मुलाकात भी की, लेकिन बाबा के खिलाफ कोई बोलने के लिए तैयार नहीं है। किसी ने एक शब्द एक बार भी ये नहीं बोला कि बाबा के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इसके पीछे क्या वजह है सुरेंद्र जी?
तो खुलेआम बोल रहे हैं कि
है कि बाबा के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए और कायदे से होनी चाहिए, मुख्य अभियुक्त है, कैसे चाहिए जैसे चाहिए बुलवाइए। अभी राजेश जी बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, हमारे मित्र विधायक हैं। राजेश जी से मैं सिर्फ इतना एक लाइन खाली कहना चाहता हूं कि राजेश जी, मान लो ये सरकार अखिलेश यादव की होती या राहुल गांधी की होती उत्तर प्रदेश में, और आप होते विरोध में, तो आप इसी तरीके से बात कर रहे होते? अपने भगवान को, मथुरा के रहने वाले हो, क्या ना कृष्ण भगवान को साक्षी मान करके बता दो अगर इसी तरीके की बात कर रहे हो। अगर आप इस तरीके की बात कर रहे होते तो मैं बहस छोड़ करके चला जाऊंगा। आप सत्ता को बचाने के लिए बैठे हो, जनता को बचाने के लिए बैठे हो, आप किसको बचाने के लिए बैठे हो ये तय कर लो। आप हमको बताओ कि किस तरीके की आज की डेट में तो आपकी पुलिस को ताला लगा देना चाहिए। यशोवर्धन सर बैठे हुए हैं यहाँ पर, मैं इनसे क्या नाम माफी मांगते हुए कहता हूँ कि आपकी पुलिस को तो बचा देना, उस ताले में बंद कर देना चाहिए और ए एन आई को उत्तर प्रदेश की पुलिस घोषित कर देना चाहिए। वो बाबा को ढूंढ ले रहे, आपकी पुलिस बाबा को नहीं ढूंढ पा रही। आप बात समझो राजेश जी, आपके क्षेत्र की भी महिला क्या नाम की दुखद है।
सुरेंद्र जी, राजेश जी तो ये कह रहे हैं कि बाबा लापता थोड़ी ना है, गायब थोड़ी ना है, वो तो मीडिया के सामने आ जाता है, तो ऐसा नहीं है कि हम नहीं ढूंढ पा रहे।
मैं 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 उसी बात
वो कह रहे हैं कि अभी तो बाबा, सुनिए सुनिए सुरेंद्र जी, अभी अभी राजेश जी ने ये कहा कि बाबा जब अगर दोषी पाया जाएगा तब उससे पूछताछ होगी। वो अभी ये मान ही नहीं रहे कि बाबा दोषी है। आप मानते हैं?
वो, वो, वही बात मैं कह रहा हूँ, सौ परसेंट दोषी है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं।
हम्म, अच्छा,
हाँ, सौ परसेंट दोषी है।
दोषी कौन है ये तो जांच एजेंसी तय करेंगी ना, ये हमारा काम कब से
हम्म,
राजेश भाई, राजेश रा, राजेश भाई, मैं आपके बीच में नहीं बोला, आप तो विधायक हो, विधायक जी सम्मान करो।
हो गया कौन दोषी है।
मैं आपसे दो तीन चीजें पूछ रहा हूं, सिर्फ इतनी सी बता दो हमको कि अगर आप इस समय सत्ता पक्ष में नहीं होते, विरोध में होते, तो आप यही बात कह रहे होते कि बाबा दोषी नहीं है, अभी जांच होने दो। मैं आपको याद दिलाऊं आपकी बातें, दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह तक की बातें याद दिलाऊं आपको। ऐसे यार आप कृष्ण के क्या नाम, आप मथुरा के रहने वाले हो, कम से कम इतना तो झूठ मत बोलो। कम से कम आपको उस जनता के लिए आप जिम्मेवार हो। ये मेरी आवाज मुझे वापस आ रही है। तो, तो ये जनता के लिए अगर आप जिम्मेवार हो तो आप जनता को भगवान मानो, आप योगी सरकार को क्यों भगवान मान रहे हो? आप कहो योगी सरकार निकम्मी है, आप कहो योगी सरकार ने अभी तक पूरा काम नहीं किया, आप इस चीज को भी कहो कि अस्सी हजार क्या नाम लोगों की वो थी परमिशन थी, ढाई लाख लोग कैसे आ गए?
ठीक है,
आप ये जरूर पूछो लोगों से, राजेश जी आप मित्र हो, ये जरूर पूछो जाकर के कि वहां पर जब आयोजन दिया जाता है तो प्रशासन ये पूछता है कि भाई तुम्हारे पास एम्बुलेंस कितनी है, है या नहीं है, कि सरकार भेजे तुम्हें पैसा देना पड़ेगा, तुम्हारे पास वाटर टैंकर कितने हैं या नहीं है कि सरकार दे तुम्हें पैसा देना पड़ेगा, जी टी रोड को तुम जो है जाम नहीं करोगे आप।
ठीक है सुरेंद्र जी, सुरेंद्र जी ठीक है, आपने अपनी बात रखी, लेकिन पुलिस की प्रणाली को जो बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं, मैं वापस से लौटूंगी आपके पास सुरेंद्र जी, लेकिन पुलिस की प्रणाली को जो बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं यशोवर्धन आजाद जी, वो हमारे साथ कनेक्ट हैं।
नहीं, ये ये।
यशोवर्धन जी, मेरा सीधा सवाल ये है कि नामजद तो किया जा सकता है ना बाबा को, जब इतनी बड़ी लापरवाही सामने आती है, चूक सामने आती है और एक क्रिमिनल हिस्ट्री भी रही है, नामजद किया जा सकता है, पूछताछ की जा सकती है या नहीं? कानूनी प्रक्रिया क्या कहती है यशोवर्धन जी?
कानूनी प्रक्रिया के बारे में आपने पूछा, मैं सबसे पहले ये कहना चाहता हूं कि अगर मैं एस I T का चीफ रहता या वहां के वहां का एस पी रहता तो सबसे पहला नाम मैं इस बाबा भोलेनाथ सूरजपाल सिंह शायद इसका नाम है, इसको डालता एज मुख्य अभियुक्त। ये बड़े ही गंभीर चर्चा का विषय है कि किस तरह वहां के एस पी हाथरस ने ये निर्णय नहीं लिया इस व्यक्ति को मुख्य अभियुक्त बनाने का।
हम्म
नंबर एक, जब भी परमिशन दी जाती है, जैसा अभी एक वक्ता ने कहा, परमिशन कुछ शर्तों पे दी जाती है और हाथरस ऐसी जगह में पचासी हजार व्यक्तियों के लिए कार्यक्रम कराने के लिए कोई भी सुरक्षा व्यवस्था या ऐसी व्यवस्था न तो न तो आयोजकों ने कराई और न ही जिला सक्षम है।
हम्म
और इसलिए सबसे पहली बात तो ये है कि ऐसे बाबा को अपने निजी कार्यक्रम करने से परमिशन देना ही नहीं चाहिए।
हम्म
ये हुई पहली बात। दूसरी बात यह है कि कार्यक्रम में अगर आयोजकगण की, की, की परख करके अगर देखा जाए कि ये व्यवस्था करने में सक्षम नहीं है तो फिर भी उसे कैंसिल कर देना चाहिए। और तीसरी बात, लोग जो कहते हैं कि पुलिस को इंटर तुरंत ये करना चाहिए था, ये गलत है।
हम्म
पूरी दुनिया में जब ऐसे कार्यक्रम किए जाते हैं, बहुत ही बड़े बड़े कार्यक्रम किए जाते हैं जहां पांच पांच लोग आते हैं, तो वहां पर जो स्पॉन्सर्स हैं जो करोड़ों कमाते हैं, ये उनकी जिम्मेवारी है कि ये पांच या दस मेडिकल टीम्स लगाएं, एम्बुलेंस लगाएं और पुलिस को पेमेंट पे ये करें।
हम्म जी। हम्म हम्म
ओलंपिक्स ऐसे जगह में पुलिस को पेमेंट दिया जाता है और तब वो आते हैं। चौथी बात, जिस समय भगदड़ मची और किस प्रकार से भगदड़ मची, बाबा देख रहे थे कि उनके सामने एक गंभीर त्रासदी की शुरुआत हो चुकी है, लेकिन उनके सेवादार उस गरीब महिलाओं और बच्चों को धक्का दे रहे थे और इनको बाहर जाने के लिए एक रास्ता बना रहे थे ताकि वो बाहर जाए, और उसमें निकास के लिए उतने गेट्स भी नहीं थे।
और वो निकल गए वहां से। हम्म और वो निक... बिल्कुल, बहुत महत्वपूर्ण बात यशोवर्धन आजाद जी आप इस वक्त कह रहे हैं।
इसी तरह वो लोग मरे हैं।
हम्म
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।